तो चलिए दोस्तो बात करने वाले हैं कावासा की निंजा 300 ABS के कैस और फाइनेंस के बारे में तो दोस्तो अभी के समय में कैस का एक्स और फ्राइस चल रहा है और इस बाइक को लेने पर कितना टैक्स आपको देना होगा और ये ओन रोड में आपको कितने की मिलने वाली है दोस्तो अगर आप इसे फाइनेंस पर लेना चाहते हैं तो कम से कम कितनी डाउन पैइमेंट पर आप इसे ले सकते हैं और मैंने इसमें ये 3 साल का प्लान लिया है तो आपकी परमंत की किस्ट कितने की बनती है और टोटल ब्याज आपको कितने का देना होगा तो सभी जानकर इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ तो वीडियो के लाश्त लग बने रहीएगा तो बात करें दिल्ली के प्राइस की तो इसके एक्सोरूम प्राइस है तीन लग 37,000 रुपे दोस्तो आटेमांट आपको पे करना होगा 26,960 रुपे का और इंसरेंस के आपके बनते हैं 12,705 रुपे तो दोस्तो सभी टैक्सिस को मिलाने के बाद आपके उन्रोड प्राइस बनते हैं 3,66,665 रुपे तो दोस्तो ये तो हुए इसके कैस प्राइस की बाद तो चलिए बात कर लेते हैं इसके फाइनस की अगर आप कराते हैं इसकी डाउन पैमेंट 60,000 रुपे की तो आपका लोन अमांट निकल कर आएगा 3,16,665 रुपे का दोस्तो अगर आप इस लोन अमांट को 3 साल यानि 36 मैने के लिए फाइनस कराना चाहते हैं 8.9 का rate of interest लगाने पर आपकी परमत की किस्त बनती है 10,055 रुपे की दोस्तो इस लोन अमांट को 3 साल के लिए फाइनस कराने पर आपका टोटल ब्याज बनता है 45,320 रुपे का तो डाउन पैमेंट और सभी किस्त को पे करने के बाद आपका टोटल अमांट बनता है 4,21,985 रुपे का दोस्तो अगर आप भी किसी गाड़ी की फाइनस की जानकारी चाहते हैं किसी भी डाउन पैमेंट पर या किसी भी जगा के तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं मैं आपकी कमेंट का जल्द से जल्द रिप्लाइ करने की कोशिज करूँगा दोस्तो वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली जगा क्योंकि ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ